हेलो फ्रेंड्स, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनने वाले ये है हमारे स्पेशल लड्डू, जिसको आप व्रत में भी बना सकते हैं और आगे जन्माष्टमी आ रही है तो कान्हा जी के लिए भोग भी बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इसे। इसके लिए मैंने थ्री फोर्थ कटोरी डेसिकेट कोकोनट ले लिया है, थ्री फोर्थ कटोरी मैंने चीनी ले ली है और हाफ कटोरी मैंने दूध ले लिया है जो रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। अब सबसे पहले हम चीनी को पैन में डाल लेंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पे हम इसे कैरेमलाइज होने देंगे। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी recipe पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके भी बताएँ आप कौन सी सिटी से मेरा वीडियो देख रहे हैं। तो अब ये कैरमलाइज होने लगी है चीनी, ये देखिए पूरी तरीके से कैरमलाइज हो चुकी है। अब मैं इसमें एक टेबल स्पून घी डालूंगी और रूम टेम्परेचर वाला दूध डाल लेंगे हम इसमें। ध्यान रखें फ्लेम पूरे टाइम बिल्कुल लो होनी चाहिए और दूध थोड़ा-थोड़ा करके डालें और हाथों का ध्यान रखते हुए डालें क्योंकि ये बहुत तेज़ी से ऊपर उठता है। ये ऐसे इसको मिक्स करते रहेंगे हम। एक बार का कैरमलाइज इकट्ठा हो जाएगा लेकिन वो खुद ब खुद उसमें घुल जाएगा वापस। तो अभी हम इसको लगातार चलाते हुए एक बॉईल आने देंगे। ये देखिए सारा घुल चुका है। तो अब इसको एक बॉईल आने देंगे हम अच्छा सा। ये बॉईल आ गया है। अब हम इसमें डेसिकेट कोकोनट डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करके बिल्कुल लो फ्लेम पे तब तक भुनेंगे जब तक कि ये पैन नहीं छोड़ने लगता। ये देखिए इसने सारी चीनी को सोख कर लिया है। बस कुछ ही मिनटों में ही इसने, ये देखिए, पैन को छोड़ना शुरू कर दिया है। तो बस अब फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे और इसको हम एक ग्रीस की हुई प्लेट में ठंडा करने के लिए निकाल लेंगे। इसमें इलायची पाउडर डाल लेंगे फ्लेवर के लिए, आपको पसंद हो तो डालें। और अब आप चाहें तो सिर्फ ऐसे ही इसके लड्डू बना सकते हैं ठंडा करके, वरना आप आगे वाला स्टेप भी कर सकते हैं ताकि इसका और टेस्ट बढ़ जाए। उसके लिए मैंने इसमें ये दो टेबल स्पून मिल्क पाउडर डाला है। बस ध्यान रखें पहले वाला बैटर बिल्कुल ठंडा हो जाना चाहिए। अब इसे हम हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसके छोटे-छोटे पेड़े या लड्डू बना लेंगे। तो ये देखा ना आपने, ये बिल्कुल भी हाथों पे नहीं चिपक रहे हैं, कितनी आसानी से बन गए लड्डू। बस ऐसे ही बाकी के भी बना लेंगे और ग्रीस की हुई प्लेट पे ही रखेंगे ताकि वहाँ भी गर्मी से चिपके नहीं। तो बस ये हमारे आसानी से कैरेमल coconutladdu तैयार है। तो आपको ये recipe कैसी लगी फ्रेंड्स, कमेंट करके बताना ना भूलें और आप भी इसे बनाएं और इसको एंजॉय करें। Thank you.